आप सब जब तैयार हो जाएं, उनके साथ हैं युवा साथी, ये नवसारी से विधायक हैं और इस आंदोलन का नेतृत्व कर रहे हैं Anant Patel जी। साथ में।
युवा विधायक और जिन्होंने इस पूरे आंदोलन की कमान संभाली, भाई Anant Patel जी को।
नमस्ते। ये पूरा आंदोलन जो है आदिवासी अस्मिता को बचाने के लिए है। पिछले तीस सालों में गुजरात में नए नए प्रोजेक्ट के आने की वजह से आदिवासी अस्मिता खतरे में आई है। हमने आदिवासी सत्याग्रह के नाम से हमारा आंदोलन पार Tapi Narmada river link project, जिसमें पांच नदियों का लिंक होने वाला है, उसके खिलाफ हमने आंदोलन चालू किया। और जब निर्मला जी सीतारमण ने जब बजट के दौरान ये बात रखी, उसके बाद हमारा आंदोलन हुआ, उसका जन्म हुआ। हम पांच जिले में घूमे, हमारे आदिवासियों के साथ क्या होने वाला है, कितनी जमीन जाने वाली है, कितने जंगल जाने वाले हैं और आदिवासी समाज की अस्मिता पे कितना खतरा है, ये जानने के बाद हमने आंदोलन चालू किया। कई हजारों लोग, जब पहली बार हमने धर्मपुर में ये आंदोलन वलसाड़ जिले में रखा, कई पुलिसों ने वहां पे आई और सभी रास्ते बंद कर दिए थे, फिर भी हमने हमारा आंदोलन चालू रखा। उसके बाद तापी, उसके बाद डांग, उसके बाद हमने कपराड़ा में भी ये किया। और गुजरात की सरकार ऐसे आंदोलन को अनदेखा न करे, इसके हिसाब से 25 मार्च को हमने आदिवासी सत्याग्रह गांधीनगर में रखा। यह पूरी बात सिर्फ आदिवासियों की नहीं है, उसके साथ जो जंगल है, कई हजारों साल पुराने जंगल है, जैसे डांग का जंगल, जैसे कपराड़ा, जैसे तापी का जंगल, ये जंगल विनाश की ओर जा रहे हैं। हम विकास के खिलाफ नहीं है, लेकिन अगर एका ऐसा विकास होगा जो आदिवासियों के विनाश के साथ जुड़ा होगा, ऐसा हमें नहीं चाहिए। कई कुछ कंपनियों के फायदे के लिए अगर ये कर रहे हैं तो हमारा सत्याग्रह चालू है। पहली बार से ही हमने सभी मंत्रियों को भी बुलाया था मंच पे, लेकिन कोई भी ये बात रखने के लिए नहीं आया। लेकिन जब हमने आंदोलन चालू किया, जब गांधीनगर में उनको लगा कि हजारों आदिवासियां, सब आदिवासी आ रहे हैं और वहां पे आके अपनी बात रख रहे हैं, पांच घंटे तक हमारा आंदोलन वहां पे चला।
सब, सभी जगह से आदिवासी आ रहे थे, तब इन्होंने बात रखी कि ये होने वाला नहीं है। पहले फर्स्ट मार्च को भी ये बात हुई थी, लेकिन सेकंड मार्च को जब बजट हुआ तब हमारे वित्त मंत्री ने 500 करोड़ उसमें डाले थे। अब आज ऐसी बात कर रहे हैं कि ये स्थगित किया गया है, यानी अभी मौकूफ रखा गया है, लेकिन हमारी पहले से मांग है आप श्वेत पत्र निकालिए तब हमारा आंदोलन यहां पे स्टॉप होगा, लेकिन नहीं। और सिर्फ आदिवासी का आंदोलन है ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ गुजरात में कोई भी प्रवासन बनना है, जैसे केवड़िया, उसमें बहत्तर गांव विस्थापित हो रहे हैं। दाहोद में जो रतन महल रीछ अभ्यारण्य जो बनने वाला है उसमें चौदह गांव विस्थापित हो गए। और आगे मुंबई दिल्ली कॉरिडोर बड़ा रास्ता जाएगा। जैसे यहाँ के रोड मिनिस्टर ने बताया कि मैंने सस्ते में रोड बनाने के लिए ये आदिवासी विस्तार में से, जंगल में से निकाला। क्या हम इतने छोटे हैं, इतने तुच्छ हैं? भाजपा वाले क्या हमें इतना छोटा तुच्छ समझते हैं कि पैसे बचाने के लिए हमारे हमारे यहाँ से रास्ता निकाला जाएगा, जहाँ पे छोटे छोटे खेडूत रहते हैं, किसान रहते हैं। क्या हम इतने छोटे हैं? हमारे यहाँ की स्कूलें बंद करने वाले हैं। गुजरात में 6000 स्कूल जो आदिवासी विस्तार में है वो बंद करने वाले हैं। और वो स्कूल बंद होने से हमारे बच्चे, हमारे लड़के वहां पे पढ़ नहीं सकते, क्योंकि भाजपा वालों और कंपनियों को यहाँ पे क्या चाहिए? मजदूर, और वो मजदूर आदिवासी है। हमारा जो पेसा एक्ट था 1996 का, वो सत्रह दो सत्रह में भाजपा वालों ने इलेक्शन जीतने के लिए बदल दिया और उसमें पूरा 96 पेसा एक्ट में प्रावधान है कि कोई भी प्रोजेक्ट अगर आएगा तो उसको, उसके लिए ग्राम सभा से परवानगी ली जाएगी, लेकिन कोई भी ग्राम सभा से परवानगी लेता नहीं है। बस उन्होंने दे दिया, ये करना है या करना है। बात सिर्फ पार तापी नर्मदा रिवर लिंक की नहीं है। हमारी जड़ जंगल जमीन, हमारी अस्मिता वहां पे है। हम प्रकृति पूजक है और हम वहां कई सालों से रह रहे हैं। हमें हमें हमारी प्रकृति के साथ रहना है, हमें कंक्रीट के जंगलों में नहीं रहना, हमारी पहले से मांग है। और एक ऐसी बात है, बलसाड़ के धर्मपुर में पंद्रह को प्रधानमंत्री आने वाले हैं और धर्मपुर में तीन डैम बनने वाले हैं। आदिवासी का आक्रोश इतना बड़ा है और इसी आक्रोश को ठंडा करने के लिए अभी ये स्थगित करने की बात की गई है, लेकिन हमारा आंदोलन चालू है। पहली अप्रैल को हम सोनगढ़ में आंदोलन कर रहे हैं, तापी जिला में, और चौदह अप्रैल को हम सूरत जिले में मांडवी में ये आंदोलन आंदोलन कर रहे हैं। हमारा आंदोलन चालू रहेगा जब तक ये सरकार श्वेत पत्र नहीं देगी। नहीं हमें किसी और देखना है, हमें सिर्फ ये देखना है हमारे आदिवासियों का अस्तित्व अस्तित्व टका रहे, हमारी आदिवासियों की अस्मिता टकी रहे। इसी हिसाब से हम हमारा आंदोलन चालू रखेंगे।